इस बार की कहानी महा एकादशी गोपाल बताओं तो तुम क्या महा एकादशी करते हो हाँ मैं अपने पिता के मृत्तिव के बाद से करता था और अभी भी करता हूँ पहले मैं शाष्ट्री मत्त करता था अब मैं अच्छा खाने पीने के लिए करता हूँ बतासी बेटा जल्दी से चावल धोके लाना ला रही हो क्या लक्ष में खाना बना के नहीं मेरे पेट में चुहे दोड रहे हैं हाँ हाँ बनी चुका है आप नहा के आईए तब तक तयार हो जाएगा खाना ठीक है मैं नहा कराता हूँ आहे रे बतासी इस समय तो स्वामी को देखते हैं कि दिन रात पूरी तरकारी और मिठाईयां बड़े मजे ले ले करके खा रहे हैं यह क्या आप नहीं जानते हैं आज एक अदसी है मालिक का आज ब्रत है ओ यह तो बहुत अच्छी बात है जी हाँ तब तो मैं अब इस बार से स्वामी की तेरा महा एक अदसी करूँगा और खूब मजे से नकूल ए नकूल आख खाना खाले ए नकूल आख खाना खाले आके हाँ मालकी इंदी जी है तो ले यह ले खाले खाना क्या हुआ नकुल तू अचानक यह सब खाना खा रहा है आपको देखकर नकुल भी एकादर्शी का वर्त रखा है ठीक है ठीक है यह तो बहुत ही अच्छी बात है एकादर्शी सब को करना चाहिए कारण यह है कि एकादशी करने से सुक और शांती दोनों ही मिलते हैं मुझे मालूम है तु एकादशी क्यों किया है मेरे साथ साथ मिठाई पुरी खाने के लिए रुक तुझे मैं मज़ा चखाऊँगा ले खा ठीक से खा पेट भर के खा लक्ष में इसे दो तिन पुरी और दो हाँ दे रहे हूँ दे रहे हूँ क्या आरे बताशी कम मैदा बुथोगी हमें तो बहुत भूख लगी है जी आज मैदा नहीं घुन दूंगी आप पुरी मिठाई नहीं खापाईएगा क्यों क्यों सुनी हूँ आज महा एक अदसी है इसलिए यह कैसी बात है यह कैसा जोग है लगता है मालिक से मुझे बात करनी होगी मालिक मालिक मुझे एक बात पूछनी है हाँ पुछो मालिक आप तो प्रतिय एक अदसी को पूरी तरकारी मिठाईया खाया करते थे लेकिन अभी तक तो आप कुछ नहीं खाए आज जैसा तैसा एक अदसी नहीं है आज महा एक अदसी है आज निर्जल उपवास रहना पड़ता है पानी का एक बून भी नहीं पीना है आज बहुत अच्छी तरह सबक सीखा है जिन्दगी में कभी भूल कर भी पूरी मिठाई खाने के लालच में एक आदर्शी करने का नाटक नहीं करेगा एक आदर्शी करेगा नहीं करेगा